हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम मिश्र धातुओं, जिसे एलॉयस कहते हैं, मिश्र धातु के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों, इसके पहले जो मेरी वीडियो थी उसमें हमने धातु और अधातु तथा उनके यौगिकों का उल्लेख किया था, लेकिन आज हम मिश्र धातुएं चैप्टर पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों, मेरी वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और दोस्तों चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चैनल का नाम है India chem and fun. दोस्तों, मेरे चैनल का नाम है India chem and fun. तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले हम एलॉयज पढ़ते हैं, जिसे मिश्र धातु कहते हैं। मिश्र धातु के बारे में पढ़ लेते हैं। मिश्र धातु क्या होती है? किसी धातु का, किसी धातु का किसी अन्य धातु, किसी धातु का किसी अन्य धातु या अधातु के साथ, किसी धातु का किसी अन्य धातु या अधातु के साथ मिश्रण मिश्र धातु कहलाता है। किसी धातु का अन्य धातु या अधातु के साथ मिश्रण वो क्या कहलाता है? मिश्र धातु कहलाता है। मिश्र धातुओं के गुण जो है उनके घटकों के गुणों से भिन्न होते हैं। मिश्र धातुओं के गुण जो होते हैं उनके घटकों के गुणों से भिन्न होते हैं, जिनसे मिलकर मिश्र धातुएं बनाई जाती हैं, जिनसे मिलकर मिश्र धातुएं बनाई जाती हैं। जैसे कि यहाँ पे ही कुछ एग्जाम्पल्स हैं, उसको हम देखते हैं। और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि अक्सर एग्जाम्स में पूछा जाता है, चाहे कोई भी एग्जाम हो, सभी एग्जाम्स में पूछा जा, जाने वाला सभी क्वेश्चन से मिश्र धातुओं में से बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है और अक्सर लोग कंफ्यूज होकर गलत करके चले जाते हैं। इसमें कॉपर और जिंक है, कॉपर और जिंक जिससे क्या बनता है? पीतल, जिसे brass कहते हैं। ये बनता है कौन कौन सा रेशियो से? सत्तर परसेंट जो है कॉपर रहता है और तीस परसेंट क्या रहता है? जिंक रहता है। कांसा जिसे bronze कहते हैं, ये बनता है कॉपर और टीन के मिश्रण से। इसमें कॉपर कितना? नाइन्टी परसेंट और टीन जो है वो दस परसेंट होता है। इसके बाद है जर्मन सिल्वर, जिसे कॉपर जिंक निकिल से मिलकर बनता है। यहाँ पे कॉपर जो है साठ परसेंट, जिंक बीस परसेंट और निकिल जो है वो भी बीस परसेंट रहता है। इसके बाद है रोल्ड गोल्ड, रोल्ड गोल्ड जिसमें कॉपर नाइन्टी परसेंट और एल्युमिनियम जो है वो दस परसेंट पाया जाता है। इसके बाद है गनमेटल, गनमेटल में कॉपर जो है नब्बे परसेंट, जिंक जो है दो परसेंट और टीन जो है वो कितना आठ परसेंट पाया जाता है। इसके बाद है डेल्टा मेटल। इसके बाद डेल्टा मेटल है। डेल्टा मेटल में, डेल्टा मेटल में कॉपर, जिंक और फेरस इन तीनों का मिश्रण होता है, जिसमें कॉपर जो है साठ परसेंट, जिंक जो है थर्टी एट परसेंट और फेरस जो है वो कितना दो परसेंट, मतलब थोड़ा मात्रा रहती है। इसके बाद है मुंज मेटल। मुंज मेटल, मुंज मेटल जो है कॉपर और जिंक का मिश्रण होता है। कॉपर जो है साठ परसेंट और जिंक जो है चालीस परसेंट पाया जाता है। इसके बाद है डच मेटल। डच मेटल जो है कॉपर और जिंक का ये भी मिश्रण होता है, लेकिन बस रेशियो में फर्क है। यहाँ पे रेशियो क्या था, सिक्स इज टू फोर का था, लेकिन यहाँ पे कितना है, एट इज टू टू का है। बस फर्क क्या है, रेशियो का है। बस रेशियो के फर्क की वजह से इनकी, अ, पूरी प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है और ये मुंज मेटल के नाम से जाना जाता है और ये डच मेटल के नाम से जाना जाता है। इसके बाद है मोनेल मेटल, जिसे कॉपर और निकल के द्वारा बनाया जाता है। इसमें कॉपर जो है सत्तर परसेंट और निकल जो है तीस परसेंट रहता है। इसके बाद है टांका, जिसे solder कहते हैं। इसमें टीन और लेड का मिश्रण होता है। टीन जो है सिक्सटी सेवन परसेंट और लेड जो है वो कितना थर्टी थ्री परसेंट पाया जाता है। इसके बाद है Rose metal. इसके बाद Rose metal है, जिसमें बिस्मथ पचास परसेंट, लेड अट्ठाईस परसेंट और टीन कितना है बाईस परसेंट पाया जाता है। इसके बाद है मैग्नेलिया। मैग्नेलिया में एल्युमिनियम जो है वो कितना 95 परसेंट और मैग्नीशियम जो है वो पाँच परसेंट है। दोस्तों नाम के ही आधार आपको समझ में आ रहा है, ये मैग्नेलिया है जिससे मैग्नीशियम जरूर उसमें होगा, पाँच परसेंट पाया जाता है। इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं नोट में दिया है, जिसे टांका यानी कि जिसे solder कहते हैं, इसका गलनांक जो है कितना होता है, लेड और लेड और टीन जो है दोनों से कम होता है। इससे जिससे यह बनाया जाता है उससे इसका गलनांक जो है वो बहुत कम होता है, मतलब मेल्टिंग पॉइंट जो है वो बहुत कम होता है। इसके बाद है इस्पात। दोस्तों इस्पात जिसे स्टील कहते हैं, लोहे एवं लोहे एवं कार्बन की मिश्र धातु जो है वो क्या कहलाती है, इस्पात कहलाती है। लोहे और कार्बन की मिश्र धातु इस्पात कहलाती है, जिसमें कार्बन कितना 0.1 से लेकर 0.5 परसेंट तक का होता है। इस्पात के अन्य मिश्र धातु हैं जो इस प्रकार हैं, देख लेते हैं उसके बारे में। स्टेनलेस इस्पात जिसे एस एस कहते हैं, एस एस कहते हैं, यानी कि stainless steel. Stainless steel का नाम आपने सुना होगा, जिसे चाकू वगैरह बनाए जाते हैं। इसमें 18 परसेंट, इसमें 18 परसेंट क्या होता है? क्रोमियम और निकिल होता है। 18 परसेंट तक का क्रोमियम और निकिल होता है। यह संक्षारण या जंग प्रतिरोधी होता है। यह इसमें कोरोजन नहीं होता है और उसके साथ साथ जो है इसमें जंग नहीं लगता है। इसका उपयोग क्या बर्तन बनाने और शल्य उपकरणों में इसका उपयोग किया जाता है। दोस्तों, ये stainless steel जो है इसमें जंग नहीं लगता है, इसकी वजह से हम बर्तन इसको बर्तन बनाने में उपयोग करते हैं। उसके साथ साथ हम जो ऑपरेशन वगैरह थिएटर में यूज़ करने वाला जो नाइफ वगैरह होता है वो सब यू इससे ही stainless steel से ही बनाया बनाया जाता है। इसके बाद है टंगस्टन इस्पात। इसके बाद टंगस्टन स्टील क्या होता है? इसमें 15 से 20 परसेंट जो है वो टंगस्टन, 5 परसेंट क्रोमियम और कुछ वनेडियम युक्त इस्पात टंगस्टन इस्पात कहलाते हैं। इसमें 15 से 20 परसेंट क्या होता है? टंगस्टन होता है, 5 परसेंट क्रोमियम और कुछ वनेडियम युक्त इस्पात होते हैं जिसे टंगस्टन इस्पात कहते हैं। इसके उच्च तापों पर, इसके सॉरी इसमें उच्च तापों पर भी कठोरता बनी रहती है, मतलब इसको बहुत ज़्यादा टेम्परेचर देने के बाद भी ये बहुत मजबूत बना रहता है, मजबूती इसकी कम नहीं होती है। इसके बाद उपयोग इसका है वेधन यंत्रों। इसका उपयोग कहाँ किया जाता है? वेधन यंत्रों में किया जाता है। उच्च वेग खराद मशीनों के कर्तन यंत्रों को बनाने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। दोस्तों यहाँ पे वेधन यंत्र है। वेधन यंत्र मतलब कि जो जैसे मिसाइल वगैरह होता है, इन सबको बनाने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। इसके बाद सिलिकॉन इस्पात। सिलिकॉन इस्पात क्या होता है? सिलिकॉन इस्पात में 35% सिलिकॉन परंतु अत्यंत कम कार्बन होता है, लेकिन कार्बन इसमें बहुत कम होता है। जैसे कि अगर ऊपर मैंने बताया था आपको एक रेंज की इस्पात का रेंज क्या है इसमें कार्बन का, जिसमें 0.1 से लेके 1.5 परसेंट होता है, तो उसमें ये जो सिलिकॉन इस्पात है इसमें कार्बन की मात्रा जो है वो 0.1 तक होती है, बहुत कम होती है। 35% सिलिकॉन युक्त जो है सिलिकॉन इस्पात को, इसके कैसा सिलिकॉन इस्पात को इस्पात को ट्रांसफर और विद्युत चुंबक बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। ये सिलिकॉन इस्पात का उपयोग कहाँ किया जाता है? ट्रांसफर और विद्युत चुंबक बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। इसका 15% जब सिलिकॉन रहता है, जब 15% सिलिकॉन हो जाता है तो ऐसे सिलिकॉन जो है वो क्या, सिलिकॉन इस्पात किस काम में आते हैं? अत्यधिक कठोर होते हैं। ऐसा जो अगर 15% सिलिकॉन उसमें हो जाता है तो उसकी कठोरता और भी बढ़ जाती है और वह अम्लरोधी होती है। और ये इतना कठोर हो जाते हैं कि वो एसिड को भी अपना ले जाने में सक्षम हो जाते हैं। इसलिए इनका उपयोग जो है वो कहाँ किया जाता है? अम्लवाही पाइपों में, यानी कि जिससे एसिड वगैरह एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाया जा सके, जैसा कि इंडस्ट्री में पाइप वगैरह लगती है एसिड वाली, वो इस स्टील की बनाई जाती है और पंपों को भी बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। बेसिकली इंडस्ट्री में इसका उपयोग किया जाता है। इसके बाद है कोबाल्ट इस्पात। कोबाल्ट इस्पात क्या होता है? कोबाल्ट इस्पात इस प्रकार के इस्पात जो है, इस प्रकार के इस्पात में 35 परसेंट कोबाल्ट होता है। इस प्रकार के इस्पात में कितना परसेंट? 35 परसेंट तक का कोबाल्ट होता है, जिसके कारण इसमें विशिष्ट चुंबकत्व का गुण आ जाता है। कैसा? विशिष्ट चुंबकत्व का गुण आ जाता है। इसका उपयोग अस्थायी चुंबक बनाने में किया जाता है। कोबाल्ट इस्पात का उपयोग कहाँ किया जाता है? अस्थायी चुंबक बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। इसके बाद है मैग्नीज इस्पात। मैग्नीज इस्पात का क्या काम है, इसके बारे में थोड़ा मैग्नीज इस्पात पढ़ लेते हैं। सात से लेकर बीस परसेंट तक का मैग्नीज युक्त इस्पात जो है वह अत्यंत कठोर होता है। उसके साथ साथ दृढ़ तथा टूट फूट रोधी होता है। इसका उपयोग कहाँ किया जाता है? हेलमेट बनाने में, सैल संदलन में और संदलन और यंत्रावली तथा चोर अभेद्य तिजोरी बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है, जिससे चोर चोरी करके नहीं जा पाए। कभी कभी आपने पिक्चर वगैरह में देखा होगा कि उस ऐसी तिजोरी दिखती है जिसमें बंदूक से फायर किया जाता है या फिर बम से भी उड़ाया जाता है, लेकिन वो तिजोरी टूटती नहीं है। वो कैसे बनी रहती है? यही मैग्नीज इस्पात से बनी रहती है। इसके बाद आगे है निकेल इस्पात। इसके आगे है निकेल इस्पात। निकेल इस्पात का क्या है? इसमें क्रोमियम अथवा निकिल, क्रोमियम या फिर निकिल अथवा दोनों, क्रोमियम या फिर निकिल अथवा दोनों कुछ प्रतिशत अंश विद्यमान होते हैं। इसमें निकेल इस्पात में क्रोमियम, निकिल या फिर इन दोनों में से किसी का भी अंश विद्यमान होता है। तो ऐसा इस्पात किस काम में आता है? इसमें अगर ये इस्पात में अगर निकल की जो है थर्टी सिक्स परसेंट मात्रा होती है तो इसका उपयोग कहाँ किया जाता है? वैज्ञानिक उपकरण में इसका उपयोग किया जाता है एवं यंत्र बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। तथा अगर इसमें 46 परसेंट निकिल की मात्रा हो जाती है, अगर इसमें 46 मात्रा अगर निकिल रहता है तो क्या बनता है? उसका उसका लैंप बल्ब तथा रेडियो वाल्वों में इसका उपयोग किया जाता है। जिरकोनियम धातु, इसके बाद है जिरकोनियम धातु का क्या प्रयोग होता है? अभेद्य गोली, यानी अभेद्य, क्या अभेद्य गोली मिश्र धातु इस्पात बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। इसके बाद है एनीलिंग। एनीलिंग क्या होता है? एनीलिंग जो है इसके बारे में जान लेते हैं। एनीलिंग जो है ये इस्पात को उच्च ताप पर गर्म कर, इस्पात को उच्च ताप पर गर्म कर धीरे धीरे ठंडा करने पर इसकी कठोरता घट जाती है। किसकी कठोरता? जो भी मेटल हैं उनकी कठोरता इस्पात की, यानी कि जो भी इस्पात मेटेलिक इस्पात हैं उनकी कठोरता जो है वो धीरे धीरे कम हो जाती है। कैसे? अगर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर रहता है, उनको धीरे धीरे ठंडा कर दिया जाए तो इनकी कठोरता धीरे धीरे कम होने लगती है और कम हो जाती है। इस प्रक्रिया को एनीलिंग कहते हैं। इसके बाद है अमलगम। अमलगम क्या है? पारा के मिश्र धातु जो है वो, पारा के मिश्र धातु, पारा क्या है? एच जी ना, पारा, अरे वही जो टेम्परेचर मापने के यंत्र में यूज किया जाता है थर्मामीटर में, वही पारा जिसे एच जी कहते हैं। पारा जो है वो अमलगम कहलाते हैं। कौन से? पारा जो है मिश्र धातु अमलगम कहलाते हैं। पारा के मिश्र धातु जो है वो किससे किससे साथ में अमलगम नहीं बनाते हैं, इसके बारे में हम जान लेते हैं। क्या क्या है? लोहा, प्लेटिनम, कोबाल्ट, निकल एवं टंगस्टन। दोस्तों ये जो है लोहा, कोबाल्ट, निकल और टंगस्टन यह अमलगम नहीं बनाता है एच जी, इसके वजह से इन सब बर्तनों में इसको रखा जा सकता है। तो दोस्तों आज की मेरी वीडियो बस इतना ही। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में। जो नेक्स्ट वीडियो मेरा है वो मानव निर्मित पदार्थ के बारे में है, जिसमें विस्फोटक पदार्थ आएंगे, साबुन आएगा, डिटर्जेंट आएगा, ये सब के बारे में हम डिटेल स्टडी करेंगे। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।